हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दिशा बिष्ट गौड़ और आप देख रहे हैं JagranJosh डॉट कॉम। और इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ current affairs के क्वेश्चंस और क्या क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं और उनके सही जवाब क्या होंगे, उनके बारे में भी बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो के एंड में एक सवाल आपको देंगे जिसका जवाब आपको हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर देना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं पहले सवाल के साथ।
Fast attack craft INS Tarmugli को किस नौसेना डॉकयार्ड पर कमीशन किया गया? Visakhapatnam dockyard, Kochi shipyard limited, Hindustan shipyard, Goa shipyard limited. इसका सही जवाब है ऑप्शन ए विशाखापट्टनम डॉकयार्ड। भारतीय नौसेना ने विशाखापट्टनम स्थित नौसेना डॉकयार्ड में आयोजित एक कार्यक्रम के तहत fast attack craft INS Tarmugli को कमीशन किया गया। आईएनएस तरमुगली एक तेज गति से हमला करने वाला जलपोत है। Vice admiral Sandeep Nathani, chief of material, इस कमीशनिंग समारोह के मुख्य अतिथि थे। इसका नाम अंडमान समूह के एक द्वीप के नाम पर रखा गया है। किस बैंक ने सोलर प्रोजेक्ट के लिए जर्मन विकास बैंक के साथ लाइन ऑफ क्रेडिट पर हस्ताक्षर किए हैं? Bharatiya state bank, Bandhan bank, Punjab national bank, ICICI bank. सही जवाब है option A state bank of India यानी भारतीय स्टेट बैंक। एसबीआई ने देश में सौर परियोजना को बढ़ावा देने के लिए जर्मन विकास बैंक केएफडब्ल्यू के साथ 70 मिलियन यूरो, लगभग अगर रुपए की बात करें तो लगभग 630 करोड़ रुपए की लाइन ऑफ क्रेडिट एलओसी पर हस्ताक्षर किए हैं। एलओसी का उद्देश्य भारत में सौर फोटोवोल्टिक्स पीवी परियोजनाओं को बढ़ावा देना है। मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब किसने जीता? आपके ऑप्शंस हैं आयुषी कपूर, रिजुल मैनी, कीर्ति कामरा, सलोनी राममोहन। सही जवाब है option B Rijul Maini. Michigan US की मेडिकल छात्रा रिजुल मैनी ने न्यू जर्सी में आयोजित वार्षिक प्रतियोगिता में मिस इंडिया यूएसए 2023 का खिताब अपने नाम कर लिया है। वहीं मैसाचुसेट्स की स्नेहा नाम्बियार को मिसेज इंडिया यूएसए घोषित किया गया। पेनिनसुलेनिया की सलोनी राममोहन को मिस टीन इंडिया यूएसए का खिताब दिया गया है। इस वर्ष प्रतियोगिता की इकतालीसवीं वर्षगांठ है, जो भारत के बाहर सबसे लंबे समय तक चलने वाली भारतीय प्रतियोगिता है। बीसीसीआई ने हाल ही में किस पूर्व क्रिकेटर की जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है? सौरभ गांगुली, राहुल द्रविड़, युवराज सिंह, एम एस धोनी। सही जवाब है option D M S Dhoni. Mahendra Singh Dhoni को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी बीसीसीआई ने उनके द्वारा पहनी जाने वाली प्रतिष्ठित नंबर सात जर्सी को रिटायर करने का फैसला किया है। बीसीसीआई ने यह फैसला धोनी की उपलब्धियों को सम्मान देने के लिए लिया है। इससे पहले बीसीसीआई ने सचिन तेंदुलकर की जर्सी नंबर 10 को रिटायर किया था। अब इस विशेष क्लब में धोनी का भी नाम जुड़ चुका है। United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया है? आपके ऑप्शंस हैं साक्षी मलिक, निशा दहिया, गीतिका जाखड़, अंतिम पंघाल। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी अंतिम पंघाल। दो बार के अंडर ट्वेंटी विश्व चैंपियन और सीनियर विश्व कांस्य पदक विजेता अंतिम पंघाल को महिला वर्ग में United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में नामित किया है। अंतिम पंघाल ने अपने सीनियर एशियाई चैंपियनशिप डेब्यू में रजत पदक जीता था। उनके शानदार प्रदर्शन को देखते हुए यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने उन्हें Rising Star of the Year 2023 से सम्मानित किया है। रक्षा मंत्रालय ने इलेक्ट्रॉनिक्स फ्यूज की खरीद के लिए किसके साथ समझौता किया? Bharat Heavy Electronics Limited, Bharat Electronics Limited, Tata Power, इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है इसका option B Bharat Electronics Limited. आपको बता दें कि रक्षा मंत्रालय ने भारतीय सेना के लिए 10 साल की अवधि के लिए इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज की खरीद के लिए भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड यानी बीईएल के साथ 5300 करोड़ रुपए से अधिक का सौदा किया है। ये इलेक्ट्रॉनिक फ्यूज भारी क्षमता वाली तोपों में उपयोग किया जाता है। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड एक भारत सरकार के स्वामित्व वाली एरोस्पेस और रक्षा इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी है। पिछले वीडियो के सवाल की बात करते हैं। आपसे सवाल पूछा गया था किस ब्रिटिश भारतीय संगीतकार को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल में शामिल किया गया। सही जवाब है इसका ऑप्शन डी नितिन देसाई साहनी। आ, हमको आ, आपको बता दें कि ब्रिटिश भारतीय संगीतकार नितिन साहनी को 2024 बुकर पुरस्कार निर्णायक पैनल के सदस्य के रूप में घोषित किया गया है। मुसलमान रुश्दी की 1981 की बुकर पुरस्कार विजेता मिडनाइट चिल्ड्रन के स्क्रीन रूपांतरण के लिए जाने जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार यूनाइटेड किंगडम में आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय साहित्यिक पुरस्कार है। अब चलते हैं आगे और बात करते हैं आज के सवाल की। आज का सवाल है, राजस्थान के नए मुख्यमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? आपके ऑप्शंस हैं भजन लाल शर्मा, दिया कुमारी, सचिन पायलट, बालक नाथ। कमेंट बॉक्स में सही जवाब लिख के दीजिए और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही जाकर जल्दी सब्सक्राइब करें।